डायबिटीज एक ऐसा गंभीर रोग जो एक महामारी की तरह फैलता जा रहा है। क्या आप जानते हैं कि हर छह सेकंड में डायबिटीज के कारण एक व्यक्ति की मौत होती है? डायबिटीज एक ऐसा रोग है जो व्यक्ति के शरीर में इस तरह अपना बसेरा कर लेता है कि रोगी धीरे-धीरे अन्य रोगों से भी घिरना शुरू हो जाता है। पर अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको आपकी डायबिटीज से निजात दिलाने में पूरी तरह से सहायक साबित होता है एक ऐसा हर्बल आविष्कार जिसे हजारों लोगों ने अपनाया है, जो क्लिनिकल ट्रायल है, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और इस हर्बल आविष्कार का नाम है Body Folia. जी हाँ, Body Folia, जिसे सालों की रिसर्च के बाद तैयार किया गया है और डायबिटीज से आपके जीवन की जंग को जीतने में ये पूरी तरह से सक्षम है। Body Folia जड़ से कार्य करते हुए आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, आपके पैनक्रियास को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को बैलेंस करता है और आपके हीमोग्लोबिन को मेंटेन करने का काम करता है। इसका सेवन आपको दिन में सिर्फ दो बार करना है। एक गिलास गुनगुने पानी में सुबह खाली पेट और रात्रि में खाना खाने के 30 मिनट बाद। Body Folia न सिर्फ आपको डायबिटीज से निजात दिलाने में सहायक है, बल्कि ये आपको कब्ज, एसिडिटी, बीपी जैसी परेशानियों में भी राहत दिलाता है। ये चार महीने का कोर्स आपको केवल दो हज़ार नौ सौ पचास रुपए में मिलता है। यहाँ तक कि आपको अगर आराम न मिले तो आपके पैसे वापस। तो फिर सोच क्या रहे हैं, आज ही ऑर्डर करें Body Folia और डायबिटीज को कहें हमेशा के लिए अलविदा।
नमस्कार दर्शकों, मैं हूं मोनिका ग्रोवर और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम मधुमेह मुक्त भारत में। बिल्कुल दर्शकों, भारत को मधुमेह मुक्त बनाना आज बहुत ज़रूरी हो गया है, क्योंकि आप जानते हैं कि आज इंडिया डायबिटीज़ का कैपिटल बन चुका है। करोड़ों लोग ऐसे हैं जो डायबिटिक पेशेंट्स हैं, डायबिटीज़ से जूझ रहे हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी हो गया है कि डायबिटीज़ का इलाज सही तरीके से किया जाए और हम अपने ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल में रखें। कैसे आप डायबिटीज़ का ट्रीटमेंट कर सकते हैं, कैसे आप अपने ब्लड शुगर लेवल्स को कंट्रोल में रख सकते हैं, वो भी आयुर्वेदिक तरीके से, हर्बल तरीके से, प्रकृति से जुड़, नेचर के करीब रहकर, यह हम आपको बताएंगे हमारे इस बेहद खास कार्यक्रम में। तो आइए कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और स्वागत करते हैं हमारे विशेषज्ञ डॉक्टर आर के सिंह का। स्वागत है डॉक्टर साहब।
Thank you.
बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये कहना गलत नहीं होगा कि आज इंडिया डायबिटीज़ का कैपिटल बन चुका है और ये WHO की एक रिपोर्ट में भी पाया गया है। आज हर दूसरे तीसरे घर में एक डायबिटिक पेशेंट हमें मिल ही जाता है। इतनी तेज़ी के साथ डायबिटिक पेशेंट्स की संख्या आखिर बढ़ क्यों रही है?
आपने बहुत सही सवाल उठाया है यहाँ पे कि डायबिटीज़ इतनी तेज़ी से क्यों बढ़ रही है। आज से करीब करीब 20 साल पहले डायबिटीज़ के मोटे तौर पे तीन कारण थे और जब तक तीन कारण था डायबिटीज़ बहुत तेज़ी से अपना पाँव नहीं पसार रहा था। पहला था हेरिडेटरी अनुवांशिकी, दूसरा कारण था स्ट्रेस और तीसरा कारण था शारीरिक फिजिकल एक्टिविटी में कमी आना, शारीरिक श्रम हम कम करते थे। पर समय के अंतराल के साथ दो कारण और ऐड हुआ और जिसके कारण डायबिटीज़ बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है। पहला कारण है कि हम जो खाना खा रहे हैं, रोटी, चावल, दाल, सब्जी, उसमें पोषक तत्वों की कमी हो गई है और दूसरा हमारे शरीर में टॉक्सिन का लेवल बढ़ता जा रहा है। ये दो महत्वपूर्ण कारण हैं उस तीन कारण के अलावा, जिसके कारण जैसा कि आपने सही फरमाया कि लगभग हर दूसरे तीसरे घर में डायबिटीज़ का एक मरीज पाया जा रहा है, उसके पीछे मोटे तौर पे ये दो मुख्य कारण हैं।
पर आजकल की लाइफस्टाइल हमारी ऐसी हो गई है, हम इतने बिजी रहने लग गए, हमारा स्केड्यूल ऐसा हो गया है, भागदौड़ भरी ज़िंदगी है कि लोगों का खान पान सही वो अगर रखना भी चाहें तो भी पूरी तरीके से सही नहीं रह पाता है। अत्यधिक लोग जंक फूड का सेवन कर रहे हैं या सुबह इतनी जल्दी ऑफिस के लिए निकल जाते हैं, रात को इतनी देर से घर में घुसते हैं कि खुद से घर पर खाना ही नहीं बना पाते, बाहर के खाने का सेवन कर रहे हैं रेस्टोरेंट्स वगैरह में, और ये कहीं ना कहीं उनकी बॉडी को नुकसान पहुँचा रहा है। अब लाइफस्टाइल में सुधार लाया कैसे जाए?
आपने बहुत सही फरमाया, पर जहाँ तक मैं बताना चाहूँगा अपने दर्शकों को, केवल एक सोच की ज़रूरत है। जैसे हम लोग मैगी की तरफ खाने के लिए जाते हैं, हम क्या कहते हैं कि मैगी केवल दो मिनट में तैयार हो जाता है, पर मैं आप दर्शकों के ध्यान में लाऊंगा कि हमारे देश में ऐसे खाना हैं जो दो मिनट से भी कम में तैयार हो जाता है और उसमें पूरी तरीके से पौष्टिक होता है। जैसे चना का सत्तू, जैसे पोहा, ये सारे खाना जो हैं आप देखेंगे कि दो से तीन मिनट में बन जाता है। जहाँ तक चना का सत्तू का सवाल है, सुबह में हम लोग उसको पानी में पीते हैं, दो मिनट से भी कम में बनता है। केवल चना के सत्तू और मैगी में बेसिक डिफरेंस है कि मैगी खाने में टेस्टी है, मतलब आज के दिन में हम सब लोग खाना इसलिए खा रहे हैं कि हमारे जीवा को क्या अच्छा लग रहा है, बिना समझे कि हमारे स्वास्थ्य के लिए क्या उपयोगी है, क्या उचित है। तो केवल एक माइंडसेट की ज़रूरत है। जैसे रात में हमने बताया कि हम थके आते हैं और हम खाना जंक फूड खाना शुरू कर देते हैं, रात में हम चाहें तो जंक फूड से दूर भाग सकते हैं, केवल एक सही सोच की ज़रूरत है। सलाद, फ्रूट्स यदि हम खाते हैं जहाँ पे कोई टाइम नहीं लगता है और वो हमारे शरीर के लिए सही पोषक तत्व देता है, सही उसमें फाइबर होता है और सही तरीके से हमारे बॉडी को अल्कन अल्कनाइज करता है। तो आप देखेंगे कि जो खाना है मोटे तौर पे आज हम इसलिए खा रहे हैं कि हमारे जिह्वा को क्या अच्छा लग रहा है और हमें पेट को भरना है, जबकि कुदरत ने खाने का प्रावधान केवल और केवल इसलिए किया था कि हमें भोजन से पोषक तत्व मिलता है और एनर्जी मिलता है। फिर से एक बार हमें इस बात का चिंतन करना होगा और हमारे जीवन में स्वास्थ्य से बढ़ के कुछ भी नहीं है। सांस है तब तक आस है। हम सब लोगों से हमारा रिलेशन तभी तक जुड़ा हुआ है जब तक हमारा सांस है। तो एक सोच में तब्दीली लाने की ज़रूरत है और आप देखेंगे कि हम ऐसा कर रहे हैं। हमारे जितने लोग अभी तक जुड़ चुके हैं उन्होंने अपनी सोच में परिवर्तन लाया है और खाने में परिवर्तन लाके और डायबिटीज़ मुक्त जीवन जीने में वो हमें डायबिटीज़ मुक्त जीवन जी रहे हैं आज के दिन में।
बिल्कुल दर्शकों, मैनेज करने की बस यहाँ पर ज़रूरत है। अगर आप थोड़ा सा परिवर्तन वाकई में अपनी लाइफ में लाना चाहते हैं, थोड़ा सा मैनेजमेंट अगर आप रखते हैं तो आप बाहर के खाना खाने से बच सकते हैं, जंक फूड का सेवन करने से बच सकते हैं और इसका सीधा असर आपके स्वास्थ्य पर पड़ेगा। लेकिन यहाँ पर जो असर पड़ेगा वो सकारात्मक होगा, वो पॉजिटिव होगा और आपकी हेल्थ अच्छी रहेगी। अब आप पर निर्भर करता है कि आप अपनी हेल्थ चाहते किस तरह की है। एक खराब शरीर, एक अस्वस्थ शरीर जो रोगों से घिरा हुआ है, या फिर एक स्वस्थ शरीर, एक अच्छा बेहतर शरीर जो पूरी तरह से स्वस्थ है। आपने यहाँ पर हमें एक रीजन टॉक्सिन लेवल का बढ़ना भी बताया था। हमारे शरीर में टॉक्सिन लेवल आखिर बढ़ते किस प्रकार से हैं?
टॉक्सिन बढ़ने का मुख्य दो तीन कारण है, जिसमें एक कारण स्ट्रेस भी है, दूसरा कारण है पोल्यूशन, हवा पोल्यूट हो गया और आप देखेंगे एवरी सेकेंड हम लोग ऑक्सीजन इनहेल कर रहे हैं और उसके कारण भी टॉक्सिन जा रहे हैं। और तीसरा, excess use of chemical insecticide and pesticide on fruits and vegetables. सब्जी और फल पे हमारे किसान भाई ज़्यादा से ज़्यादा केमिकल पेस्टिसाइड और इंसेक्टिसाइड यूज करते हैं, वो भी एक कारण है कि हमारे शरीर में टॉक्सिन का लेवल बढ़ रहा है। तो मोटे तौर पे आप देखेंगे pollution, chemical insecticide and pesticide and stress, ये तीन मुख्य कारण है जिसके कारण हमारा टॉक्सिन लेवल बढ़ जाता है।
तो यानी कि ये जो रीजंस हैं इनको आपको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। थोड़ा सा ध्यान दीजिए, क्योंकि अगर आप ध्यान देते हैं तो ये आपके लिए ही बेहतर होगा। यहाँ पर रीजंस को हमने स्पेशली इसीलिए प्रॉपरली डिस्कस किया है ताकि आप लोग ये समझ पाएँ आखिर डायबिटीज़ के शिकार आप हो क्यों रहे हैं और इतनी तेज़ी के साथ डायबिटिक पेशेंट्स की संख्या आखिर क्यों बढ़ रही है। बहुत ज़्यादा ज़रूरत है सजग होने की, अवेयर होने की, ताकि आप लोग ये समझ पाएँ कि हमें हमारे शरीर को स्वस्थ रखना है, क्योंकि जब तक आप स्वस्थ नहीं होंगे तब तक एक स्वस्थ भारत का निर्माण होना पॉसिबल नहीं है। इसलिए खुद स्वस्थ रहें ताकि एक स्वस्थ भारत का निर्माण हो सके, हम सभी मिलकर एक स्वस्थ समाज कायम रख सके। यहाँ पर हमने रीजंस तो डिस्कस कर लिए, पर अगर मैं ट्रीटमेंट की बात करूँ, क्या कुछ ट्रीटमेंट हो सकता है? क्योंकि ट्रीटमेंट के नाम पर हम देखते हैं कि लोग लगातार दवाइयों का सेवन कर रहे हैं और ये जो दवाइयाँ हैं ताउम्र उनके साथ रहती हैं। सुबह उठते ही दवाइयों का सेवन कर रहे हैं, लगातार हॉस्पिटल्स के चक्कर काट रहे हैं। प्रॉपर ट्रीटमेंट क्या है?
आपने सही फरमाया कि हम डायबिटीज़ में ताउम्र दवा लेते हैं, पर दवा लेने के बावजूद आप देखेंगे कि हमारे हार्ट का प्रॉब्लम हो रहा है, हमारे किडनी का प्रॉब्लम हो रहा है, हमारे लीवर का प्रॉब्लम हो रहा है, हमारे आँख का प्रॉब्लम हो रहा है। ऐसी परिस्थिति में Sai Vedic science private limited पिछले कई सालों से डायबिटीज़ के प्रोडक्ट पे, एक हर्बल प्रोडक्ट पे शोध हम कर रहे थे, जहाँ पे हमें ये जानना बहुत ज़रूरी था कि इसके मुख्य कारण क्या है और उस मुख्य कारण के जानने के बाद एक ग्रुप ऑफ हर्बल साइंटिस्ट ने इस रिसर्च को आगे बढ़ाया और वो रिसर्च फलीभूत हुआ है Body Folia हर्बल टॉनिक के रूप में, जो हमारा एक हर्बल प्रोडक्ट है, प्योर हर्बल प्रोडक्ट है Body Folia, जो मुख्य मोटे तौर पे जैसा कि मैंने बताया कि सबसे पहले हमारे बॉडी से टॉक्सिन को फ्लश आउट करता है, हमारे बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है। दूसरा, हमारे पैनक्रियाज को जो जहाँ से इंसुलिन निकलता है, इंसुलिन सेक्रेट होता है, तो पैनक्रियाज को जितने भी न्यूट्रिशन की ज़रूरत है सारे न्यूट्रिशन Body Folia प्रोवाइड करता है। नतीजा होता है कि over a period of time हमारे बीटा सेल रीजनरेट और रिजुविनेट होते हैं और समुचित रूप से वहाँ से इंसुलिन निकलता है। तीसरा, कोलेस्ट्रॉल को सही रेंज में लाने में मदद करता है। और चौथा, हीमोग्लोबिन के लेवल को बढ़ाता है या हीमोग्लोबिन के लेवल को मेंटेन करता है। ये चारों जो हमारे पार्ट्स हैं ये शुगर को प्रॉपरली मेटाबोलाइज एनर्जी में करता है और Body Folia यहाँ पे इफेक्टिवली काम करता है। नतीजा होता है कि over a period of time धीरे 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 हम डायबिटीज़ के चपेट से बाहर आ जाते हैं।
तो यानी कि ये चार बेहतरीन कार्य करता है Body Folia हर्बल टॉनिक। अब जैसे कि इसके नाम से ही पता लगता है कि ये हर्बल है, तो इसे अपनाने की यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि देखिए जितना भी आप गर्म दवाओं का सेवन करते हैं या एलोपैथिक मेडिसिन का सेवन करते हैं या आप किसी अन्य चिकित्सा प्रणाली में आप इलाज कराते हैं, तो ये कहीं ना कहीं आपके शरीर को नुकसान पहुँचा रहा है। इतनी सारी गर्म दवाएँ आपके शरीर में इकट्ठा होकर आपको और अन्य रोगों का शिकार बना रही हैं। लेकिन अगर आप प्रकृति के करीब रहेंगे, हर्बल तरीके अपनाएंगे, हर्बल मेडिसिन्स को अपनाएंगे, तो आप स्वस्थ रह सकेंगे। आपको ये नहीं लगेगा कि एक रोग ने आपको चारों तरफ से घेरे रखा है। आप जल्द ठीक हो सकते हैं, अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल में रख सकते हैं, लेकिन इसके लिए आपको Body Folia हर्बल टॉनिक को अपनाना होगा। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, नंबर्स पर आप जरूर कांटेक्ट कर लीजिएगा। Body Folia हर्बल टॉनिक के बारे में अगर मैं यहाँ पर बात करूँ, जैसे आपने ट्रीटमेंट के तौर पर ये सजेस्ट किया है, तो इसमें ऐसा और क्या-क्या है? क्योंकि ये चार बेहतरीन कार्य तो कर देता है, लेकिन जैसे कि एक टॉनिक है, इसका सेवन किस तरीके से करना है और इसमें किस-किस प्रकार के इंग्रेडिएंट्स हैं, ये भी आप हमें जानकारी दें।
Body Folia लेने के लिए एक तो हमें इस बात का ध्यान रखना है कि शुरू में हम जो भी एलोपैथ दवा या इंसुलिन का इंजेक्शन ले रहे हैं इसको कंटिन्यू करना होगा, क्योंकि वो दवा के रूप में होता है, जबकि Body Folia हमारे पेनक्रियाज पे काम करता है, जो पेनक्रियाज के काम करने में एक समय लगता है, छः आठ नौ दस महीने हमारे लग सकते हैं। तो उस दौरान में हमें एलोपैथ दवा को लेना है, धीरे धीरे एलोपैथ का दवा कम होगा। दूसरा, इसके लेने की जो विधि है, सुबह में नाश्ते से पहले कुनकुना पानी में, ल्यूकवार्म वाटर में हमें लेना है दो एम एल और रात में खाने के बाद। पर यदि कोई इंसुलिन डिपेंडेंट पेशेंट है तो वहाँ पे Body Folia को तीन बार लेना है, सुबह नाश्ते से पहले कुनकुना पानी में, ल्यूकवार्म वाटर में, दिन में खाने के बाद और रात में खाने के बाद दो एम एल, दो एम एल, दो एम एल लेना है। जहाँ तक इंग्रेडिएंट की बात है, जैसा कि मैंने बताया कि Body Folia डायबिटीज़ पे सही तरीके से कारगर रूप से काम करे, उसके लिए बहुत ज़रूरी था कि हमारे पैनक्रियाज पे काम करे, हमारे कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करे, हमारे हेमोग्लोबिन को बढ़ाए, तो टॉक्सिन को बाहर निकाले। तो काफ़ी दिनों से शोध करने के बाद कई सारे हंड्रेड्स ऑफ मेडिसिनल प्लांट्स पे हमारा शोध चल रहा था। बाद में हमने तीन मेडिसिनल प्लांट्स को आइडेंटिफाई किया। पहला है स्टीविया रिबॉडियाना, दूसरा है नाइजेला सेटिवा और तीसरा है सौरोपस एंड्रोगाइनस। ये तीन मेडिसिनल प्लांट्स के लीफ को हम लोग अर्क निकालते हैं और उस अर्क को हम एक्वस अर्क निकाला जाता है और वो Body Folia के रूप में हम यूज करते हैं। जहाँ तक Body Folia के बारे में मैं एक चीज़ बताऊंगा कि Body Folia का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही सेफ है और इतने प्रभावी रूप से काम करता है। इतना आ, आ, दावे के साथ मैं इसलिए बता रहा हूँ कि Body Folia का क्लिनिकल ट्रायल टेस्ट हो चुका है और क्लिनिकल ट्रायल टेस्ट में ये सारे पक्ष सामने में आ चुके हैं कि हमारे बीटा सेल को रीजनरेट रिजुविनेट करता है, कोलेस्ट्रॉल को नियंत्रित करता है और हेमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाता है।
तो यानी कि इसके अंदर वो खूबी है जो आपको किसी भी प्रकार से कोई भी नुकसान नहीं पहुंचाएगी, बल्कि आपकी डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखेगी।
डायबिटीज एक ऐसा गंभीर रोग जो एक महामारी की तरह फैलता जा रहा है। क्या आप जानते हैं कि हर छह सेकंड में डायबिटीज के कारण एक व्यक्ति की मौत होती है? डायबिटीज एक ऐसा रोग है जो व्यक्ति के शरीर में इस तरह अपना बसेरा कर लेता है कि रोगी धीरे-धीरे अन्य रोगों से भी घिरना शुरू हो जाता है। पर अब आपको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अब आपको आपकी डायबिटीज से निजात दिलाने में पूरी तरह से सहायक साबित होता है एक ऐसा हर्बल आविष्कार जिसे हजारों लोगों ने अपनाया है।
जो क्लिनिकल ट्रायल है, जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। और इस हर्बल आविष्कार का नाम है Body Folia. जी हाँ, Body Folia, जिसे सालों की रिसर्च के बाद तैयार किया गया है और डायबिटीज से आपके जीवन की जंग को जीतने में ये पूरी तरह से सक्षम है। Body Folia जड़ से कार्य करते हुए आपकी बॉडी को डिटॉक्सिफाई करता है, आपके पैनक्रियास को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, आपके कोलेस्ट्रॉल लेवल को बैलेंस करता है और आपके हीमोग्लोबिन को मेंटेन करने का काम करता है। इसका सेवन आपको दिन में सिर्फ दो बार करना है। एक गिलास गुनगुने पानी में सुबह खाली पेट और रात्रि में खाना खाने के 30 मिनट बाद। Body Folia न सिर्फ आपको डायबिटीज से निजात दिलाने में सहायक है, बल्कि ये आपको कब्ज, एसिडिटी, बीपी जैसी परेशानियों में भी राहत दिलाता है। ये चार महीने का कोर्स आपको केवल 2950 रुपए में मिलता है। यहाँ तक कि आपको अगर आराम न मिले तो आपके पैसे वापस। तो फिर सोच क्या रहे हैं, आज ही ऑर्डर करें Body Folia और डायबिटीज को कहें हमेशा के लिए अलविदा।
सबसे अच्छी बात, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये क्लिनिकल ट्रायल है, यानी आप निश्चिंत हो सकते हैं और इस दवाई का सेवन कर सकते हैं ताकि आपका ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रहे, आपकी डायबिटीज़ कंट्रोल में रहे। जो इंसुलिन पेशेंट्स हैं उनके बारे में भी उनको बखूबी बता दिया गया है कि उन्हें क्या करना है, किस तरह से इसका सेवन करना है। आपने बताया इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है और साथ ही ये क्लिनिकल ट्रायल भी है, लेकिन इसको किस एज ग्रुप का व्यक्ति सेवन कर सकता है और डायबिटीज़ अधिकतर किस एज ग्रुप के लोगों में पाई जाती है, ये जानकारी हम आपसे चाहेंगे।
ये बहुत गंभीर विषय है आज के दिन में कि डायबिटीज़ कौन से किस एज ग्रुप में पाया जाता है। मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा कि 2012 में राजस्थान के भीलवाड़ा डिस्ट्रिक्ट में 5 से 15 साल के बच्चों विद्यार्थी पे स्टैंडर्ड वन टू स्टैंडर्ड tenth के स्टूडेंट पे डायबिटीज़ टाइप टू का टेस्ट एक सर्वे किया गया था, जिसमें हम लोग करीब करीब 96,600 स्टूडेंट को कवर किए थे। उसमें से 7,600 बच्चों को डायबिटीज़ पाया गया और तब से हमने ये कहना बंद कर दिया है कि डायबिटीज़ कौन से एज ग्रुप में पाया जाता है, क्योंकि ये बहुत ही गंभीर विषय है कि हमारे बच्चों में डायबिटीज़ होना शुरू हो गया है।
बिल्कुल दर्शकों, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हर एक पॉइंट का ध्यान रखें। अब देखिए, रिसर्चर्स भी डायबिटीज़ के बारे में बहुत कुछ कहती हैं और ये हकीकत भी है, लेकिन जब तक आप सजग नहीं होंगे, आप अवेयर नहीं होंगे, आप अपनी सेहत का ख्याल नहीं रखेंगे, तब तक कुछ भी मुमकिन नहीं। अगर आप चाहते हैं एक स्वस्थ शरीर, तो उसके लिए आपको अपना ख्याल रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और शुरुआत आपको खुद से करनी होगी, अपनी लाइफस्टाइल को मेंटेन रखना होगा और हेल्दी फूड का सेवन करना होगा ताकि इम्यून लेवल भी आपका स्ट्रॉन्ग रहे। जहाँ तक डायबिटीज़ की बात आती है, अगर आप या फिर आपका कोई नेबर, नाता, रिश्तेदार डायबिटिक पेशेंट है तो आप उन्हें Body Folia हर्बल टॉनिक का इस्तेमाल करने की ज़रूर सलाह दें, क्योंकि ये क्लिनिकल ट्रायल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, ये 100% सेफ है, 100% हर्बल है और साथ में आपके डायबिटीज़ को कंट्रोल में रखने में पूरी तरह से सक्षम है। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, अगर आप इसे अपनाना चाहते हैं तो इन नंबर्स पर आप कॉन्टैक्ट कर लें। जो लोग डायबिटिक पेशेंट्स हैं उन्हें आप क्या सलाह देंगे, उन्हें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए ताकि उनकी डायबिटीज़ कंट्रोल में रहे?
डायबिटीज़ मुक्त जीवन जीने के लिए हमें तीन चीज़ों पे विशेष रूप से ध्यान देना होता है। पहला, शारीरिक श्रम। हमें हाफ एन आवर मॉर्निंग में या कभी भी, प्रेफरेबल मॉर्निंग है, पर कभी भी आप हाफ एन आवर हमें एक्सरसाइज करना चाहिए या हमें बहाना ढूंढना है कि हम फिजिकल शारीरिक श्रम कितना ज़्यादा कर सकते हैं। दूसरा, हमारे खाने पीने पे हमें बहुत ध्यान देना है। और तीसरा, सोने पे। आज के बदलते परिवेश में हम लोग सोने को बैक बेंच पे छोड़ देते हैं, उसको बहुत पीछे उसका ज़्यादा महत्व नहीं देते हैं, जबकि सोना इक्वली इंपॉर्टेंट है जितना इंपॉर्टेंट फिजिकल एक्सरसाइज और खाना पीना है। खाने पीने के बारे में मैं एक चीज़ अपने दर्शकों को बताना चाहूँगा कि सुबह का शुरुआत हमें 8 से 9 के बीच में ज़रूर नाश्ता कर लेना चाहिए और वो नाश्ता होना चाहिए अंकुरित अनाज। प्रेफरेबली भी यदि आप देखेंगे तो मूंग, अंकुरित मूंग हम खाएं जिसको हम ग्रीन ग्राम कहते हैं। तो नाश्ता का शुरुआत हमें अंकुरित अनाज से करना चाहिए। खाने में हमें इस बात का ध्यान देना है कि हमने डायबिटीज़ के लिए या जो लोग भी 45 प्लस में चले गए हैं उनके खाने में एक रेशियो हमने निर्धारित किया है, वो रेशियो है one is to three, two is to three. Means one is to three आपको कच्चा खाना खाना है, लाइक सलाद खाना है, अंकुरित अनाज खाना है, और दो तिहाई भाग आप अपनी मर्जी से चावल, दाल, रोटी, सब्जी जो कुक्ड फूड है वो खा सकते हैं। ठीक इसी प्रकार से रात में, हाँ, एक एक बात का ध्यान रखना है कि यदि हम डायबिटिक हैं और हमें सर्दी खांसी जुकाम अस्थमा नहीं है तो हमें दही का समावेश अपने खाने में, लंच में हमें दही का समावेश या बटर मिल्क का समावेश जरूर करना चाहिए खाने में। और रात में फिर इसी तरीके से one is to three, two is to three के प्रोपोर्शनेट में हमें खाना खाना है। वन इज़ टू थ्री आपको सलाद खाना है और सलाद पहले खाना है, और टू इज़ टू थ्री जो दो तिहाई भाग बच जाता है वो आप अपनी मर्जी से खाना खाएं, वहाँ पे कोई परहेज नहीं करना है। जहाँ तक कुक्ड राइस खाने का सवाल है, आप मॉडरेट वे में, मॉडरेट क्वांटिटी में कुक्ड राइस राइस खा सकते हैं। पर यहाँ पे केवल एक बात का ध्यान रखना है कि कुक्ड राइस कुक होने के आधे घंटे के अंदर में हम उसको खा लें। बस इतना बस इतना ही हमें राइस के बारे में ध्यान रखना है, बाकी हम राइस खा सकते हैं, वहाँ पे कहीं कोई तकलीफ नहीं आता है।
न्यूरोपैथी, रेटिनोपैथी, नेफ्रोपैथी, ये सब मरीज को होती क्यों है?
इसके पीछे जो मुख्य कारण है कि हम भले ही एलोपैथ दवा या आयुर्वेद दवा ले रहे हों और उसके कारण शायद शुगर कंट्रोल हो रहा है, पर शुगर प्रॉपर वे से मेटाबोलाइज होकर एनर्जी नहीं बनता है, जबकि हमारे आंतरिक जितने भी अंग है, वाइटल इंटरनल वाइटल ऑर्गन है, उनको सही रूप से काम करने के लिए तीन चीज़ों की बहुत ज़रूरी है। पहला शारीरिक श्रम, दूसरा पोषक तत्व और तीसरा एनर्जी। शुगर का काम है एनर्जी बनना। और यहाँ पे मैं दर्शकों के ध्यान में लाना चाहूँगा कि शुगर बढ़ने या शुगर कंट्रोल है भी, फिर यदि हम एलोपैथ दवा ले रहे हैं तो शुगर प्रॉपर वे में मेटाबोलाइज होकर एनर्जी नहीं बन रहा है। और जब शुगर प्रॉपर वे में मेटाबोलाइज होकर एनर्जी नहीं बनता है, मीन्स हमारे इंटरनल वाइटल ऑर्गन जो है, हमारे हार्ट, किडनी, लीवर, आइज, उनको सही रूप से एनर्जी नहीं मिल रहा है। और जब सही रूप से उनको एनर्जी नहीं मिलेगा तो धीरे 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 हमारे इंटरनल वाइटल ऑर्गन्स डैमेज होना शुरू हो जाता है और एक समय आता है कि हमें इसका ऑपरेशन कराना पड़ता है, इसका ट्रांसप्लांट कराना पड़ता है। तो इनसे बचने का एक ही तरीका है, कारगर तरीका है कि हम अपने जीवन पद्धति में थोड़ा सा सुधार लाएं। जैसा कि हमने बताया कि हमें खाने पीने में परिवर्तन लाना चाहिए, हमें सोने में ग्यारह बजे के पहले प्रयास करना चाहिए कि हम सो जाएं। और तीसरा Body Folia, Body Folia को हम अपने भोजन में, हमारे रूटीन में इसको समावेश करें तो ये कारगर रूप से हमें इन चीज़ों से बचाएगा, चाहे वो प्रिलिमिनरी डायबिटीज़ कॉम्प्लिकेशंस है। प्रिलिमिनरी डायबिटीज़ कॉम्प्लिकेशंस में मैं अपने दर्शकों को ध्यान में दिलाऊंगा कि विद इन ए मंथ उनके preliminary diabetes complications like muscles में पेन, काफ मसल्स में पेन, बैक मसल्स में पेन, शाम के समय जो सुस्ती रहता है, रात में जो हम फ्रीक्वेंट यूरिनेशन जाते हैं, विद इन ए मंथ इनमें चेंज होना शुरू हो जाता है और छः सात आठ महीने जाते जाते सही तरीके से ये आ, आ, शुगर मेटाबोलाइज होकर एनर्जी बनता है। हार्ट, किडनी, लीवर को जितनी एनर्जी चाहिए उतना एनर्जी कुदरती रूप से मिलना शुरू होता है। नतीजा होता है कि हमारा हार्ट, किडनी, लीवर जो धीरे धीरे डैमेज हो रहा था वो डैमेज होना बंद हो गया।
तो यानी कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि देखिए आप ध्यान रखें अपना, और इसकी बेसिक शुरुआत आपको अपने लाइफस्टाइल में सुधार लाकर ही करनी होगी। जब तक आप अपनी लाइफस्टाइल में सुधार नहीं लेकर आएंगे, अपनी जीवन शैली में बदलाव नहीं लेकर आएंगे, तब तक कुछ भी मुमकिन नहीं है। अगर आपने अपनी लाइफस्टाइल में सुधार नहीं किया तो डायबिटीज़ क्या और भी अन्य कई प्रकार के रोग हैं जो धीरे-धीरे आपको अपना शिकार बना सकते हैं। इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपनी जीवन शैली में बदलाव लेकर आएँ। एक हेल्दी लाइफस्टाइल आपका होना चाहिए, एक बेहतर लाइफस्टाइल आपका होना चाहिए। चीज़ों के पीछे ना भागे, जो है उसको समेटने की कोशिश कीजिए और खुद पर ध्यान देने की कोशिश कीजिए। यूं ही नहीं कहा गया है कि पहला सुख निरोगी काया, दूसरा सुख पास हो माया। पहला सुख भी हमेशा से एक निरोगी काया ही बताया गया है, यानी कि एक स्वस्थ शरीर, एक हेल्दी बॉडी। और अगर आप भी हेल्दी रहना चाहते हैं तो अपनी लाइफस्टाइल में सुधार करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किस तरह से करना है, यहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से आपको सिंह साहब ने ये समझा दिया है। अब ये आप पर निर्भर करता है कि कैसे आप अपनी लाइफस्टाइल में चेंजेस लेकर आते हैं और एक हेल्दी लाइफस्टाइल की तरफ आप आगे बढ़ते हैं। कोई प्रॉब्लम है, कोई ट्रीटमेंट आप चाहते हैं, हर्बल ट्रीटमेंट, तो उसके लिए नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, नंबर्स पर आप कांटेक्ट कीजिए, आप हमारी टीम से बात करें, आपको आपके हर एक सवाल का जवाब हमारी टीम से मिल जाएगा। कोई प्रॉब्लम को आप अच्छी तरीके से डिस्कस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी यही नंबर्स आपकी पूरी तरह से मदद कर देंगे, जो लगातार हम आपको आपकी टीवी स्क्रीन पर दिखा रहे हैं। बस ज़रूरत है अवेयर होने की, क्योंकि जब तक आप अवेयर नहीं होंगे तब तक एक स्वस्थ समाज का निर्माण होना मुमकिन नहीं है और तब तक भारत को मधुमेह मुक्त बनाना मुमकिन नहीं है। जब तक आप सजग नहीं होंगे तब तक कुछ भी पॉसिबल नहीं है, इसलिए सजग हो जाएं, मधुमेह मुक्त भारत का निर्माण करने में सहयोग प्रदान करें और डायबिटीज से बचे, डायबिटीज को कंट्रोल में लेकर आए। अक्सर हम ये भी सुनते हैं कि डायबिटीज अगर किसी व्यक्ति को है तो वो धीरे-धीरे और रोगों का भी शिकार होने लगता है। हालांकि इसका कुछ जिक्र अभी हमने पहले भी किया, लेकिन कई बार हम ये प्रॉब्लम बहुत कॉमनली देखते हैं कि जिसे डायबिटीज है उसे थायराइड तो होगा ही होगा, ऐसा क्यों?
बेसिकली जैसा कि मैंने बताया कि हमारे शरीर के जितने इंटरनल वाइटल ऑर्गन है, चाहे वो थायराइड हो, हार्ट हो, किडनी हो, लीवर हो, सारे अंग के काम करने के लिए एनर्जी चाहिए। और जब इन अंगों को, इंटरनल वाइटल ऑर्गन्स को समुचित रूप से एनर्जी नहीं मिलेगा तो ये सारे जो इंटरनल वाइटल ऑर्गन हैं धीरे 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 काम करना आ, बंद कर देता है या काम धीरे धीरे समुचित रूप से काम को नहीं कर पाता। जब समुचित रूप से हम हमारे इंटरनल वाइटल ऑर्गन काम नहीं करेंगे तो स्वाभाविक तौर पे डायबिटीज होने के बाद थायराइड का प्रॉब्लम भी देखने को मिलेगा, ब्लड प्रेशर का प्रॉब्लम देखने को मिलेगा, आँख के प्रॉब्लम देखने को मिलेंगे। ये सारे प्रॉब्लम धीरे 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 दिखना शुरू हो जाता है।
बिल्कुल दर्शकों, और डायबिटीज़ को कंट्रोल में करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि देखिए अगर आप डायबिटीज़ को कंट्रोल में नहीं करेंगे तो धीरे-धीरे ये तमाम प्रॉब्लम्स आप में दिखनी शुरू हो जाएंगी, जिनका जिक्र अभी-अभी सिंह साहब ने भी किया है। और ये हम आपको इसीलिए बता रहे हैं ताकि आप अवेयर हो जाएं और मधुमेह मुक्त भारत का निर्माण होने का जो निर्माण करने का जो उद्देश्य है हमारी संस्था का, वो सच हो सके, वो सार्थक हो सके। लेकिन इसमें आपकी मदद की हमें ज़रूरत है। नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, बिना देर के आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट कर लीजिएगा। Body Folia हर्बल टॉनिक को अपनाना चाहते हैं तो उसके लिए भी नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, नंबर्स पर आप जरूर कांटेक्ट करें। एक सवाल यहाँ पर मैं आपसे बॉडी टॉनिक को लेकर भी करना चाहूंगी, Body Folia हर्बल टॉनिक को लेकर मान लीजिए कोई व्यक्ति ना सिर्फ डायबिटीज़ बल्कि इसके अलावा भी अन्य किसी प्रकार के रोग से जूझ रहा है, उसे थायराइड है या हार्ट रिलेटेड कोई प्रॉब्लम है या कोई और अन्य समस्या उसके साथ है जिसके लिए वो एलोपैथिक मेडिसिन का सेवन कर रहा है या किसी अन्य चिकित्सा प्रणाली में इलाज करा रहा है, तो क्या तब भी वो बेझिझक इस टॉनिक का इस्तेमाल कर सकता है?
आपने बहुत सही क्वेश्चन उठाया है हमारे दर्शकों के लिए। हमें Body Folia जो भी हम दवा ले रहे हैं, या हम एलोपैथ का दवा ले रहे हैं या आयुर्वेद का ले रहे हैं, हमें उसके साथ Body Folia को लेना चाहिए। और Body Folia जैसा मैं बताया कि ये हमारे बॉडी को डिटॉक्सीफाई करता है, हमारे पैनक्रियाज को प्रॉपर न्यूट्रिशन दे के इंसुलिन सही तरीके से निकले उसमें मदद करता है, शुगर सही तरीके से एनर्जी में मेटाबोलाइज करे उसमें मदद करता है। और जब शुगर सही तरीके से मेटाबोलाइज होके एनर्जी बनता है तो हमारे सारे इंटरनल वाइटल ऑर्गन को एनर्जी मिलना शुरू होता है। नतीजा होता है कि डायबिटीज़ के साथ साथ हमें थायराइड में, हमें ब्लड प्रेशर में, हमें माइग्रेन हेडेक में, हमें गैस एसिडिटी में, कॉन्स्टिपेशन में, इन सब जगह पे हमें इसका सही सही और अच्छा परिणाम देखने को मिलता है। तो एक स्वस्थ जीवन जीने के लिए, जैसा कि आपने बताया, और मधुमेह मुक्त जीवन जीने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम Body Folia के बारे में समझें, इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी इकट्ठा करें और इसको हम जितना जल्दी हो सके इसका हमें शुरुआत करना चाहिए।
बिल्कुल, जितना जल्दी हो सके उतनी जल्दी आप इसे अपना लीजिएगा। Body Folia हर्बल टॉनिक जो पूरी तरह से हर्बल है, इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है, क्लिनिकल ट्रायल है और ये आपकी बॉडी को पूरी तरह से डिटॉक्सिफाई करने का काम करता है, आपके पेनक्रियाज को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, आपके कोलेस्ट्रॉल को बैलेंस करता है और साथ में आपके हीमोग्लोबिन को भी मेंटेन करके रखता है। तो नंबर्स आपके सामने फ्लैश हो रहे हैं, बिना देर के आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट कर लें और Body Folia हर्बल टॉनिक को तुरंत अपनाएं और अपनी डायबिटीज़ को कंट्रोल में लेकर आए। चलने की दीजिए इजाज़त, आपने भी अपना कीमती समय हमें दिया, बहुत बहुत धन्यवाद उसके लिए आपका।
Thank you.
नमस्कार। नमस्कार दर्शकों।
नमस्कार।